जय हिंद, जय भारत। दोस्तों गाइज यहाँ पर आप सबको क्लियरली दिख रहा होगा koshika bhitti. ओके, तो आइए इसको अब हम गहराई से समझते हैं। और मैं आपको बता दूं कि गाइज जो चीज़ हमें पता नहीं होता है उसे पहली बार याद ही करना पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप माइंड में सेट कर लीजिए। गाइज यहाँ पर आप सबको क्लियरली दिख क्या रहा है, koshika bhitti, जिसे इंग्लिश में कहते हैं cell wall, ठीक है। यहाँ तक क्लियर रहा होगा। अब आगे यहाँ पर आप सब देख पा रहे हैं कि पादप कोशिका का सबसे बाहर का आवरण। गाइज पादप कोशिका हम किसको कहेंगे, पहले नंबर तो ये बात आती है। गाइज जो कोशिका पादप में होगी उसे हम कहेंगे पादप कोशिका, और जो कोशिका हम लोगों में होगी ना उसे हम कहेंगे जंतु कोशिका, ठीक है। तो भाई साहब पादप वाली कोशिका को पादप कोशिका, और हम लोग में जो कोशिका होगी यानी जंतु में जो कोशिका होगी उसे जंतु कोशिका कहेंगे, ठीक है। तो भाई साहब पादप कोशिका का सबसे बाहर का आवरण, सबसे बाहर का घेरा, यहाँ पर अगर आप आसानी से देख पा रहे हैं तो ये हमारा पादप कोशिका का चित्र है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे बाहर वाला आवरण, सबसे बाहर वाला घेरा ही हमारा कहलाता है koshika bhitti. जी हाँ साथियों, सबसे बाहर वाला। और कौन वाला, तो यहाँ पर देखिए ये वाला है ना जो सबसे बाहर वाला, ऐसे यहाँ पर समझिए एक वाला ये वाला है ना सबसे बाहर वाला ही घेरा। भाई साहब आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो सबसे बाहर वाला घेरा ही हमारा कहलाता है koshika bhitti. तो ये चीज़ आप ख्याल रखिए। तो यहाँ पर koshika bhitti अगर आपसे पूछ दिया जाता है तो ये वाला छोटा सा लिख देना है कि पादप कोशिका का सबसे बाहर का घेरा ही हमारा कहलाता है koshika bhitti, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आगे आप समझिए, यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे हैं कि यह सबसे मजबूत भाग होता है, यानी koshika bhitti जो होता है ना सबसे मजबूत भाग होता है। ये हमारा koshika bhitti है और koshika bhitti सबसे कठोर भाग होता है, मजबूत भाग होता है, ठीक है। तो ये चीज़ भी क्लियर यहाँ पर आप समझिए। आगे है koshika bhitti के अंदर, ये हमारा koshika bhitti है सबसे बाहर वाला घेरा, और इसके अंदर ये जो छोटे-छोटे आपको पदार्थ दिख रहे हैं ना, ये छोटे-छोटे पदार्थ जो आपको दिख रहे हैं ये सब, ये सब इसके अंदर होते हैं। और ये सब का नाम क्या क्या है तो मैंने यहाँ पर आसानी से लिख रखा है। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर मैंने आसानी से लिख रखा है कि koshika bhitti के अंदर राइबोसोम, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, हरित लवक, केंद्रक, कोशिका झिल्ली, केंद्रिका, रिक्तिका, माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका द्रव्य आदि होते हैं। तो आप यहाँ पर याद रखिएगा कि कोशिका जो भित्ति होता है हमारा, उसके अंदर ये सब होते हैं। क्या क्या तो मैंने ऑलरेडी पढ़ रखा है, तो इसे आप पढ़ लीजिए, ठीक है। तो अब हम आगे समझते हैं। अब यहाँ पर आप आसानी से देखेंगे तो आगे आपको दिख रहा है कि ये वाला, ये वाला, ठीक है गाइज, यह पादप कोशिका को आकृति प्रदान करती है। जी हाँ साथियों, हमारा जो koshika bhitti होता है ना, सबसे बाहर वाला जो आवरण होता है, घेरा होता है, वो क्या करता है कि इसको आकृति देने का, ये आकृति इसको देता है, यानी आकृति प्रदान करता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ख्याल रखिएगा। इसके बाद, इसके बाद नहीं, इसके बाद क्या है कि यह मरा हुआ होता है, यानी हमारा जो koshika bhitti होता है ना, वो क्या होता है, मरा हुआ होता है। तो ये भी चीज़ आपको ख्याल रखना पड़ेगा। और मैं बार-बार ख्याल रखने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जो चीज़ हमें पता नहीं होता है उसे याद ही करना पड़ता है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आगे ये है कि ये खराब पदार्थों को आने जाने देती है। हमारा जो जंतु कोशिका में हमारा जो कोशिका झिल्ली था वो खराब पदार्थों को आने जाने नहीं देती थी, लेकिन हमारे जो पादप कोशिका जो होती है उसमें जो koshika bhitti होती है, ये वाला, इसमें ओ माय गॉड ये बड़ा क्यों नहीं हो रहा है, ऐसे ही समझिए, koshika bhitti जो होती है अंदर से कोई भी पदार्थ को बाहर भेज सकती है और बाहर के कोई भी पदार्थ को अंदर ले सकती है, तो ये आने जाने देती है koshika bhitti. तो ये सिर्फ पादप कोशिका में ही होता है, जंतु कोशिका में नहीं होता है। तो ये चीज़ भी आप समझ सकते हैं। अब यहाँ पर आगे ये है कि ये सेल्यूलोज से बना होता है। जी हाँ साथियों, हमारा जो koshika bhitti होता है ना, वो सेल्यूलोज से बना होता है। तो आप यहाँ तक की बात को समझ सकते हैं। गाइज मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा कुछ भी सीख लेते हैं तो बढ़िया है, और ना कुछ सीखते हैं तो यार ये खराब है, ठीक है। तब तक बने रहिए और जुड़े रहिए, और कोई दिक्कत हो तो नीचे ज़रूर लिखिए।